नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस business के बारे में बात करने वाले हैं वो बहुत ही प्रॉफिटेबल business है, पूरे साल चलने वाला business है। इस business को आप तीन तरह से कर सकते हैं, पहला मैन्युफैक्चरिंग करके, दूसरा होलसेलिंग करके और तीसरा इसकी रिटेलिंग करके। अब इसके बारे में डिटेल में वीडियो में आगे हम बताएंगे, आपको ब-, बात करेंगे इसके बारे में, लेकिन फ़िलहाल हमने आपको जो है एक शॉर्ट में बता दिया कि इस business को जिसके बारे में आगे हम बात करने वाले हैं वो आप तीन तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये business कौन सा है, कितने प्रॉफिट देखने को मिलते हैं, कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है और भी बहुत सारी बातें जो इस business से जुड़ी आपको जानकारी चाहिए, जैसे कि लाइसेंस आपको क्या लगेगा, कितनी जगह में इस business को आप स्टार्ट कर सकते हैं, इसको इस जो प्रोडक्ट है हम आपको बताने वाले हैं इसे आप कहाँ बेच सकते हैं, इस तरह की बहुत सारी बातें इस वीडियो में हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो सबसे पहले चलिए जानते हैं कि आखिर जो business है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं आज, वो business आखिर है क्या। साथ ही इस आपको वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि जिस चीज़ के बारे में, जिस business के बारे में हम आपको बता रहे हैं वो आप माल, अगर उस माल की बात करें तो आप कहाँ-कहाँ से मंगवा सकते हैं, पूरे भारत में कहाँ-कहाँ मिलता है, इसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। तो दो, दोस्तों हम बात करने वाले हैं, बात कर रहे हैं पोहे के business के बारे में। अब पोहे का business यानी कि आप समझ जाइए कि ये बहुत ही प्रॉफिटेबल business है, कहने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट पूरे साल लोगों को रहती है। पोहा जो है वो एक बेस्ट नाश्ता माना जाता है हमारे इंडिया में, सुबह हो या फिर शाम हो, नाश्ते के रूप में जो है पोहा खाना छोटे बड़े सभी तरह के लोग पसंद करते हैं। ठीक है, तो इस पोहे को अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं तो फिर कैसे करें, अगर होलसेलिंग करना चाहते हैं तो फिर कैसे करें, या फिर रिटेलिंग करना चाहते हैं तो कैसे करें, इसके बारे में चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप पोहे की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाकर इस business को स्टार्ट करना चाहते हैं तो फिर आपको क्या करना होगा, कैसे इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, कितना इन्वेस्टमेंट लगता है, कौन-कौन से मशीन्स लगते हैं, इसके बारे में चलिए जान लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर बात करते हैं कि भाई आप जो है इसका अगर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट आप शुरू करना चाहते हैं तो फिर इसके लिए सबसे पहले तो आपको चाहिए होगा एक जगह जो कम से कम बारह हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ स्क्वायर फुट तक की जगह हो, जिसमें आप जो है इसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को आप सेटअप को लगाकर शुरू कर सकें। ये आपको ध्यान देना है। अब इसके लिए सबसे पहले चीज़ जो ज़रूरत पड़ेगी वो है मशीन। उसके बाद रॉ मटेरियल के तौर पर आपको चाहिए होगा चावल, क्योंकि पोहा जो है वो चावल से ही बनता है, इसीलिए आपको चावल चाहिए। मशीन के ज़रिए आपको बनाना है तो मशीन चाहिए। अब जैसे कि अगर सबसे पहले आपने चावल ख़रीदा तो इसे कैसे मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है इसके बारे में मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले क्या होता है कि आपको चावल चाहिए होता है जो कि आपको धान की मंडी में मिल जाता है। आप पोहे बनाने के जो चावल होते हैं वो आप इजीली ख़रीद सकते हैं।
एक बार आपने चावल खरीद लिया, उसके बाद आपको चाहिए होगा पीढ़ी क्लीनर या डिश क्लीनर, डिश टोलर, जो भी ये इस तरह की मशीन्स होते हैं जिसमें आप जो है चावल को साफ़ कर सकते हैं। तो ये आपको चाहिए मशीन चावल को साफ़ करने के लिए। अगर आप कहते हैं कि बिना मशीन के चावल को मैनुअली आप साफ़ करवाएंगे लोगों के ज़रिए, तो भी आप करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर जब आप चावल ठीक ठाक से साफ़ करवा लेते हैं तो फिर आपको गर्म पानी में इसे डालना पड़ता है 40-50 मिनट तक के लिए गर्म करने के लिए। उसके बाद फिर आपको चावल को निकाल कर सुखाना पड़ता है, फिर भूनना पड़ता है, जिसके लिए भी आपको रोस्टर मशीन की ज़रूरत पड़ती है, या फिर आप चाहें तो इन्हें भट्टी में भी भून सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, जैसा आप करना चाहें, जैसा आप भूनना चाहें वैसा आप कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना होता है कि आपको धान में से जो छिलके वगैरह होते हैं वो अलग करना पड़ता है, फिर इसे छानना छानना पड़ता है, छाना जाता है। फिर पोहा बनाने की जो मशीन होती है उस पर इसे डाल दिया जाता है। उसके बाद जो है पोहा बन के ये रेडी हो जाता है। पर आपको इस पोहे को भी पहले छान लेना होता है ताकि इसके अंदर का जो भी डस्ट पाउडर वगैरह है वो निकाल लिया जाए और उसके बाद प्योर पोहा बन के तैयार हो जाए। तो इस तरह से इसका जो प्रोसेस है मैन्युफैक्चरिंग का वो होता है। उसके बाद आगे ये होता है कि इसे आपको बैग में बैग भर के पैक करना होता है। अब पैकिंग की अगर बात करें तो आप 1 किलो, 2 किलो या फिर 20 किलो, 30 किलो, 40 किलो इस तरह के पैक पैक्स में जो है इसे आप पैक कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है कर सकते हैं। अगर इस वक्त अगर मैं आपको बताऊं कि भाई और इसमें इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा, ये तो प्रोसेस बताया कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या है इसका, लेकिन अगर इसके इन्वेस्टमेंट की बात करें तो आप कम से कम कितना इन्वेस्ट करके इसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर सकते हैं ये भी जान लेते हैं। तो कम से कम 3-4 लाख रुपए आपको चाहिए ही इसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चाहिए अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं। हाँ, अगर आप और ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहते हैं ताकि प्रोडक्शन और ज़्यादा कर सके तो फिर उसके लिए 7 से 10 लाख तक आप इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट जो है आप जनरेट कर सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा के। लेकिन अगर आप कहते हैं कि भाई मुझे नॉलेज नहीं है, मुझे मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं तो मैं मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकता, तो फिर आता है दूसरा ऑप्शन यानी कि होलसेलिंग का। आपको करना ये होता है कि जो आपके आसपास हो या फिर इंडिया में जहाँ से भी आप कांटेक्ट करके जो भी इसके मिल वगैरह हैं जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, फिर चाहे वो आपके लोकल एरिया से हो या फिर पूरे भारत से हो, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप उनसे माल खरीद सकते हैं होलसेल में। आप उनसे आप क्योंकि वहाँ पे मैन्युफैक्चर किया जाता है तो वहाँ से आपको बहुत ही ईज़िली और सस्ते में आपको जो है पोहे मिल जाते हैं। आप वहाँ से माल उठाइए ज़्यादा से ज़्यादा और फिर होलसेलिंग का काम आप शुरू कर सकते हैं। होलसेलिंग के लिए भी आपको एक गोदाम चाहिए होगा, आपको जगह चाहिए होगी जहाँ भी आप इसको शुरुआत करना चाहते हैं वहाँ पे, और उसके बाद वहाँ से आप इसके business को शुरू कर सकते हैं। अगर होलसेलिंग के इन्वेस्टमेंट की बात करें तो देखिए, क्योंकि इसमें आपको होलसेलर के तौर पर आपको उभरना है, होलसेलर के तौर पर इस business को आपको करना है, तो इसमें कम से कम जो है आप डेढ़ दो लाख तीन लाख रुपए लेके चलिए, कम से कम है, ज़्यादा तो और लग सकता है लेकिन मैं आपको कम बता रहा हूँ। तो आप एक अच्छा बड़ा लेवल पे जो होलसेलर है वो आप इसका बन, बन के ईज़िली इस business को शुरू कर सकते हैं। वैसे इससे कम में भी आप होलसेलिंग का काम शुरू कर सकते हैं पोहे का। अब तीसरा जो है वो है ये कि रिटेलिंग का business. तीसरा ऑप्शन आपके पास आता है पोहे के रिटेलिंग का business. अब पोहे के रिटेलिंग का business अगर आप करना चाहते हैं तो ये भी कर सकते हैं। इसमें तो और भी ज़्यादा कम इन्वेस्टमेंट लगता है। आप बीस, तीस, चालीस, पचास हज़ार लगाकर इजीली एक छोटा सा कोई शॉप ले लीजिए और वहाँ से आप जो है इसको आप दो तरीके से बेचिए। एक तो माल को लूज़ बेचिए, दूसरा आप पैक करके बेचिए। पैक करने में आप एक किलो, दो किलो, चार किलो, पाँच किलो, ढाई सौ ग्राम, आधा किलो, हर तरह के पैकेट्स आप पैक करके रखिए। अब जिस तरह का कस्टमर आएगा, जिसकी उसकी जैसी डिमांड होगी, उस तरह का आप उसे माल दे सकते हैं। अगर कोई लूज़ लेना चाहता है तो लूज़ दीजिए, अगर कोई पैकेट वाला लेना चाहता है तो पैकेट वाला दीजिए। इस तरह से आप रिटेलिंग का business कर सकते हैं। और इन्वेस्टमेंट तो मैंने बता ही दिया, बेहद कम इन्वेस्टमेंट, चालीस पचास हज़ार में आप इसको शुरू कर सकते हैं। अब ये है कि अगर आप जो भी आप मान लीजिए कि रिटेलिंग का या होलसेलिंग का अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो ऐसे केस में आप माल कहाँ से खरीदिएगा? तो आप दो तरह से माल खरीद सकते हैं। एक आपका जो लोकल मार्केट है वहाँ पे जो भी जो इसके मिल वगैरह हैं, अगर आप जहाँ रहते हैं वहाँ पे आसपास में मैन्युफैक्चर होता है पोहा, तो उसके जो मिल वगैरह हैं वहाँ से डायरेक्ट कांटेक्ट करके वहाँ से आप होलसेलिंग के लिए या फिर रिटेलिंग के लिए माल खरीद सकते हैं। और अगर आप रिटेलिंग की सिर्फ बात क-, मतलब business करना चाहते हैं तो आपका वहाँ पे जो भी होलसेलर वगैरह है लोकल मार्केट में, उससे आप रिटेलिंग के लिए आप माल खरीद सकते हैं। इस तरह से आप इस business को इन लोगों से माल खरीद के स्टार्ट कर सकते हैं। वैसे चाहें तो भारत में मैं आपको दो जगह के नाम बता देता हूँ जहाँ पे बड़े मात्रा में जो है इसका प्रोडक्शन किया जाता है, मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, जिसमें से पहला जो है वो छत्तीसगढ़ के पास भाटापाड़ा है, जहाँ पे आप इजीली पोहे का जो इसका बहुत बड़ा प्रोडक्शन होता है वहाँ से इजीली आप पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रुपये पर केजी पर किलो आप माल उठा सकते हैं और आगे अपने एरिया में, अपने शहर में आप इस माल को मंगवा के बेच सकते हैं। दूसरा जो जगह है वो है एमपी का उज्जैन। वहाँ पे आपको थोड़ा सा महंगा मिलेगा, वहाँ पे आपको अट्ठाईस से तीस रुपये पर किलो पोहे जो हैं वो आपको मिलेंगे, पर उसकी क्वालिटी भी होती है। अब देखिए जहाँ से भी आप माल उठाइए, जैसी क्वालिटी होगी वैसा उसका रेट होगा, वैसा ही रेट आपको देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से ओवरऑल अगर समझे तो पच्चीस से तीस रुपये के अंदर आप पर किलो जो है माल खरीद के इंडिया के इन दो जगहों से आप अपने एरिया में माल मंगवा सकते हैं और आगे इसे आप बेच सकते हैं। अगर होलसेलिंग में आप बेचना चाहते हैं तो पैंतीस छत्तीस के रूप में के रेट में आप इसे बेच सकते हैं। अगर रिटेलिंग में बेच बेचना है तो वर्तमान में जैसे हमारे यहाँ पे अड़तालीस रुपये किलो जा रहा है, अब आपके एरिया में क्या जा रहा है ये आप हमें कमेंट पे ज़रूर बताइएगा।
तो उस हिसाब से अगर 48 का मान के चलते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ पे जा रहा है अड़तालीस रुपये किलो, तो रिटेल में आप अड़तालीस रुपये किलो बेच सकते हैं। बहुत ही ईजिली आपको प्रॉफिट जो है वो एज अ होलसेलर भी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा और एज ए रिटेलर भी आपको अच्छा प्रॉफिट जो है वो देखने को मिल जाता है इस business में। अब इससे बात करते हैं कि नॉर्मली जो है आपको अगर आइडिया नहीं है कि इसे किन लोगों को बेचना है, आपके जो कस्टमर्स हैं वो कौन हो सकते हैं, तो देखिए इन्हें आप किन किन को लोगों को बेच सकते हैं। अगर आप होलसेलर हैं तो आप जो है सुपरमार्केट वगैरह में किराना दुकानदार जो है उनको, साथ ही मॉल में जो लोग ग्रॉसरी आइटम बेचते हैं उनको, इन लोगों को आप अपना प्रोडक्ट जो है एज अ होलसेलर अपना जो पोहा है वो आप बेच सकते हैं। लेकिन अगर आप रिटेलर हैं तो फिर आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, कस्टमर खुद आपके पास आएंगे, जहां भी आपने business शुरू किए हैं डायरेक्ट कस्टमर आएंगे, आपसे माल खरीद के लेके जाएंगे। और जैसा मैंने कहा कि आप इसे लूज़ में, पैकेट में जैसा भी बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं। अब एक चीज़ और बता देता हूं कि वैसे तो इस फील्ड में अब तक कोई इंटरनेशनल या नेशनल बड़ा ब्रांड वैसे है नहीं कि मैं आपको बताऊं, लेकिन आप इसे चाहें तो ब्रांड नेम के साथ भी आप बेच सकते हैं या फिर बिना ब्रांड नेम के साथ भी आप इसे बेच सकते हैं, यह आपके ऊपर है। अगर आप लाइसेंस की बात करते हैं कि इस business को करने के लिए आपको लाइसेंस क्या लगेगा और जो मशीन्स लगेंगे जिसके बारे में मैंने आपको बताया था नाम, लेकिन वो मशीन्स कहाँ से आपको ख़रीदना है तो इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि भाई मशीन आप कहाँ से ख़रीदिएगा, तो लोकल जो आपका मार्केट है वहाँ से भी आप ख़रीद सकते हैं। आप चाहें तो इंडिया में ऑनलाइन सर्च करके मशीन्स जो बाहर इंडिया में कहीं भी बेचा जाता है उनसे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ जाइए, मशीन देखिए, उसके बाद जहाँ से भी आपको सस्ता रेट पे मिलता है वहाँ से आप मशीन खरीद लीजिए। लाइसेंस की बात अगर करते हैं तो देखिए वैसे शुरुआत में आप रिटेलर के तौर पर अगर स्टार्ट करते हैं तो कोई लाइसेंस नहीं चाहिए, लेकिन अगर मैन्युफैक्चरर और होलसेलर के तौर पर स्टार्ट करते हैं तो फिर आपको एफ एस एस ए आई का लाइसेंस चाहिए, M S M E registration का जो है वो लाइसेंस वो आपको चाहिए, ट्रेड लाइसेंस वगैरह चाहिए, ये सब आपको जो है बनवाना पड़ता है। लेकिन रिटेलर में आपको जो है इसकी ज़रूरत शुरुआत में नहीं पड़ती। आ, आने वाले टाइम में अगर आप बड़े लेवल पे पहुंच जाते हैं तब आप ये लाइसेंस बनवा सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में अगर आप मैन्युफैक्चरिंग पे आ रहे हैं या होलसेलिंग में तो फिर आपको ये लाइसेंस चाहिए होता है। नमस्कार।